हेलो बच्चों बच्चों आज हम lesson number five let's do some action पढ़ेंगे। बच्चों, इस लेसन में हम क्या क्या एक्शंस हो सकते हैं उसकी जानकारी प्राप्त करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। मीनू रन्स, मीनू दौड़ती है। बच्चों, यहाँ पर रन एक्शन है, रन मतलब दौड़ना। बर्ड्स फ्लाई, पक्षी उड़ते हैं। यहाँ फ्लाई यानी उड़ना एक्शन है। सोनू वॉक्स, सोनू चलता है। यहाँ वॉक एक एक्शन है, वॉक मतलब चलना। आलोक लाफ्स, आलोक हंसता है। यहाँ लाफ मतलब हंसना, यह एक एक्शन है। सबा प्लेज, सबा खेलती है। यहाँ प्ले एक्शन है, प्ले मतलब खेलना। फिश स्विम, मछली तैरती है। यहाँ स्विम एक्शन है, स्विम मतलब तैरना। जूही स्किप्स, जूही रस्सी कूदती है। कूदती यह एक एक्शन है, स्किप मतलब कूदना। रवि स्लीप्स, रवि सोता है। स्लीप एक एक्शन है, स्लीप का मतलब सोना। तो बच्चों, होप आपको यहाँ पे जितने भी एक्शंस बताए गए हैं वह आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब हम एक एक्टिविटी करते हैं। इस एक्टिविटी में आपको कुछ एक्शंस दिए गए हैं और आपको बताना है कि कौन सा क्या एक्शन है, मतलब एक्शन का नाम क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं। बच्चों, सबसे पहले यह कौन सा एक्शन है? यहाँ पर एक लड़का हंस रहा है, तो हंसने को क्या कहते हैं? लाफ। तो लाफ एक एक्शन है, यानी द बॉय लाफ्स। फिर यहाँ पर क्या हो रहा है? यहाँ पर ये लड़का सो रहा है, तो स्लीप्स एक्शन है, इसका मतलब यह लड़का सो रहा है। फिर ये जो लड़की है ये क्या कर रही है? ये आपको क्या दिख रहा है इसमें? इसमें ये दौड़ रही है, तो रन्स एक्शन है। यहाँ पर क्या हो रहा है? यहाँ पर एक्शन है स्किप, यानी लड़की रस्सी कूद रही है, तो यहाँ पर स्किप हो गया एक्शन। ये क्या है बच्चों? यहाँ पर मछलियाँ जो है वो तैर रही हैं, तो यहाँ का एक्शन क्या है? यहाँ पर स्विम एक्शन है। और फिर लास्ट, ये लड़की क्या कर रही है? यह खेल रही है, तो इसका क्या है एक्शन? प्ले। तो बच्चों, होप आपको ये सारे एक्शंस समझ में आए होंगे। Thank you.